सब गाइज वाचिंग वी मस्कुलारिटी और मैं हूं रॉना बंद्रा वेलकम बैक आज आज मैं आप से डिसक्स करने वाला हूं अपने हॉन में आप संद्राहिकोड कर रहा हूं है अब कम स्रम जब से सार मैं हो चुक था मैं फर पर पहर रहां है सो पूरा डिसक्स कर करेंगे कैसे अपने फॉल बॉड को ट्रेंगर सकते हैं सिर्फ इतने सही एक्वित्मेट्स से व्ल राइट हम एट हूं मेरा प्यारा सा जिम जहां मैं करता हूँ एक्सराइज सबसे पहले जो में चीज है वो है डंबल्स इस बर मैंने जो डंबल्स लिए है वो अब मैंने ले ले लिए हैं तेन केजिस के कि मुझे अब हैवी लिफ्ट करता हूँ मैं काफी टाइम हो गया है जिम जाते वह तो हैवी लिफ्टिंग के लिए टेन केजिस आप पेर ओफ डंबल्स लिए मैंने और यह हैं रबड के हेक्जगन बेस्ट कॉलिटी ऑफ डंबल्स हैं और यह इसकी प्राइस है ट्वेंटी इसकी फाइन कॉलिटी है इसकी सो नेक्स्ट हमारा आता है बेंच यह है नेशनल बॉडी लाइन कपनी की बेंच अगर आपने इसकी वीडियो भी तक नहीं देखी है मेरे चैनल पर तो वह उपर आई बटन पर आ रही है यहां पर यू कन गो एंड वाच आफ्टर दिस इसक अब वहां देख सकते हैं बहुत बड़ी है कॉलिटी की बेंच है दो मंस के बाद अगर मैं बता हूं तो बहुत ही बड़ी है बहुत ही प्रीमियम कॉलिटी की बेंच है और यह है मेरे वेट्स यह मेरे पास हैं ओलंपिक वेट्स मेरे पास 50 kgs of free weights हैं जिनके साथ मैं exercise करता हैं मुझे 40 kgs and 5000 एक्स्ट्रा और खरीदें यहां पर आप लेग एक्स्टेंशन भी कर सकते हैं सो यह हमारी 3-1 एड़ेस्टिबल बेंच है इंकलाइन डिकलाइन और फ्लाइट बहुत ही बड़े बेंच है प्लस यहां पर आप इसे एड़ेस्ट भी कर सकते हैं यू कन एड प्रवेट्स जो हैं 5 kg के तो 5 kg के दो 2.5 kg के दो 2.5 kg के दो 2.5 kg के दो और और 7.5 kg के दो यह टोटल हो गए यह तंबर हो गए और यह हो गई हमारी बेंच और यह है स्किपिंग रोप सो यह फुल सेट अप है मेरे होम जिम का यू कन सी अगर आपको कुछ भी प्रॉबलम हो then you can tell me comment कर सकते हैं आप नीचे यह सारी मैंने जो चीजे ली हैं वो सब ओफ लाइन ली हैं तो छोटा सा सेट अप है अंडर 10,000 रुपीज अराम से हो जाएगा पूरा सेट अप और अगर आप और इन्वेस्ट करना जाते हैं और भी चीजे बड़ यह बेस्ट सेट अप है किस मसल बिल्डिंग प्रोसेस के लिए अगर आपको घर पर ही अभी जिम करना है वर